हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं साइकेड्रिस्ट हिप्नो थेरेप्रिस्ट सेक्सालोजिस्ट डिएडिक्षिन स्पेशेलिस्ट एनलपी ट्रेन वरेक कोच हूँ मैं आउख बताने माला हूँ सिंपल स्किसोफ्रेनिया के बारे में मतलब साधा चिन्द मानस या साधी साधा टाइब जो है स्प्रिट परसनलिटी का एकदम सिंपल वो यह यह बीमारी जो है यह कॉमनली लड़के लड़कियों में और अठा या पचीस साल यह एज में होते रहती है ज्यादा दिखाई देती है इसमें वो लड़का अच्छी पढ़ाई करता है पढ़ाई चालू रहती है और अचानक पढ़ाई बंद कर देता है घर में बैठे रहेंगा कई आना नहीं देरे देरे बाच्चित कम होते रहती है अपने अकेल अकेले बैठेंगा किसे मिलेंगा नहीं पढ़ाई कभी करेंगा कभी करेंगा नहीं और अपने खायालों में रहेगा किसका फोन नहीं उड़ाएगा कोई काम किया है तो काम नहीं सुनेगा घर के बाहर भी निकलेगा और अकिला अकिला बैटे बहुत सारा सोच रहा ऐसा ऐसा दिखाए देंगा कि उसको ऐसा कोई मतलब हसी मजाक सहन नहीं होती हसी मजाक तो खुद करे गई नहीं हो कोई वेक्ति उनको देखेंगा नहीं हसते हुए उसको बोलना पड़ेंगा कि आजा खाना खाले या स्नान कर लो यह चलो कहीं बाहर चलते हैं वो अकिला अकिला रहे के कभी ऐसा दिखता है कि वो अपने आप से कभी ऐसे ओट हिलाएंगा मतलब बात्चित करते वह दिखेंगा कभी-कभी या कभी-कभी एक छोटी सी हल्की सी स्माहिल लेंगा अपने आप से तो एकदम सिंपल टैप ऑश्क्रिजोफ्रेन रहता है यह धीरे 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 चालू होता है मालूम है नहीं पड़ता चालू कभ वहा है मामा आपको पता ही लगता नहीं कि इतना धीरे होता है कि लगता है कि ठीक है आजकल जड़ा शांत रह कि अभी मेरे पास में अभी इतने में चार-पांच बच्चे लाए जो इंजिजिरिंग पढ़ चुके पोस्ट एजुएट है मेडिकल उन्होंने मतलब एंबी बेस किया हुआ है या कोई वकील है कि जो अच्छा कर रहे था अभी तक बहुत ही अच्छा चल रहा था और वह है या धिर तो पिछले 6 महने में या साल और में धिरे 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 नीचे-धिरे नीचे-norाव आगते गे उनके अभी दिख रहा है सब को इनभी इसमें problem है अब क्या होता है कि यह जब 6 मेना सालवर हो जाता है तो ठीक करना भी कठिन हो जाता है एक तो मेरे पास में वहां रामपूर से है दिल्ली के पास में वहां से उसको लाया उसके बहुत पिछे लगते थे बाहर निकल काम कर गुस्सा करते थे पिताजी मगर वह करता नहीं था यह उसको मेरे पास में यह लाया है तो उसको समझा के दिया उससे बात्चीत किया कुछ दवाई या उसको दिया कि जो दवाई उसके उपर काम करती है इसके दुष्रणिया के उपर वो दवाई दिया और अभी धीरे धीरे वह उसमें से बाहर आ रहा है जो दवाई इसे ठीक नहीं होते हैं उनको इसीट इलेक्ट्र कण्वर्श रेवी देते हैं और इसीट देके भी मतलग शौक टीटमेंट वह शौक टीटमेंट देके वह अच्छा हो जाते हैं इसका इलाज शादी करना नहीं क्यों होता कि यह उमर में जब बच्चा ऐसा बात्चीत नहीं करता आकेला-केला रहता है मुसिलिंग करना हिपनोसिस के माध्य में से उसको कोई सिखाना रेलाक्सेशन टेक्निक्स फैमिली थेरेपी ऐसा करके वह अच्छा हो सकता है ऐसे काफी सारे बच्चे आपके परीचित होंगे कि जो ऐसा धिरे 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 अपने लेवल से निचे उतर रहे लड़किया भ थे हुआ हुआ है अ